तो आप सभी को स्वागत करते हैं इस वीडियो में। और आज जो ख़ास वीडियो होने वाला, अब ऐसा देखा जाए तो आज है निकला है matric का result. जो हमारे गांव का एक लड़का है, उनसे हम रूबरू करवाना चाहते हैं, मिलवाना चाहते हैं। देखा जाए तो गांव भर में भी और हमारे स्कूल में भी और इस क्षेत्र में सबसे अच्छा नंबर लाया है matric में, तो उनसे हम मिलवाना चाहते हैं। तो मेरे साथ बैठा हुआ sriraj kumar, आप इनसे मुलाकात करवाते हैं। और अच्छा खासा आज नंबर लाया है matric में, कैसे पढ़ाई किए, कितना संघर्ष किए और इनका कितना नंबर आया matric में, आज इन्हीं के मुंह से जुबानी हम सुनेंगे। तो श्रीराज, आपको सबसे पहले धन्यवाद। जो
welcome आपको करना चाहते हैं कि आप मुझे इस चैनल पे मतलब इंटरव्यू के लिए सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मेरा इंटरव्यू हो रहा है, बहुत बड़ी कृपा हुआ मेरे पे। मेरा नाम sriraj kumar है, मेरे पिताजी का नाम अनिल मिस्त्री है, मेरे माताजी का नाम गुड़िया देवी है। मेरा गांव chansi में हुआ।
जी
मेरा सबसे प्रथम अगर बोला जाए मेरा matric का result में मेरा योगदान है तो मेरा खुद का योगदान है, उसके बाद मेरा माता पिता का योगदान है और मेरा गांव में कोचिंग है, उसमें साधन बहुत मेरा कृपा हुआ, जिसका नाम dvs coaching center है, जिनके डायरेक्टर गुड्डू शर्मा है।
बहुत बहुत बधाई।
और मैं ऑनलाइन संस्था से भी मतलब इस मुकाम तक पहुंचा हूं कि मेरा matric में result 441 number यानी 88.2% मेरा result आया है matric में।
तो कॉन्ग्रेचुलेसन देना चाहता हूँ क्योंकि इनका नंबर 88.2 यानी 441 नंबर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा नंबर है, 500 में 441 नंबर लाना। अच्छा, सबसे पहले पूछना चाहता हूँ कि कोचिंग का नाम क्या बताया? DVS।
dvs coaching center,
और स्कूल का नाम कौन school?
school Utkarmit high school Chansi.
Yes, Utkarmit high school Chansi से पास आउट किया है। और मुझे लगता है chansi हाई स्कूल में हाईएस्ट नंबर लगता है I think तुम्हारा ही है ना?
जी मेरा ही है।
तो सबसे गर्व की बात है। और बताओ कितना घंटा पढ़ाई करता था?
एवरी डे के बाद बोला जाए तो एवरी डे 10 our हर समय सा होता था, लेकिन कोई कोई दिन जैसे संडे का दिन हो गया तो कभी कभी 8 घंटा रेस्ट करने के लिए हो जाता था, लेकिन माना जाए तो प्रतिदिन मेरा 10 आवर चल जाता था पढ़ाई।
अच्छा, एक बात और पूछना चाहते हैं कि ऐसे तो ऑफलाइन भी पढ़ाई किया, लेकिन ऑनलाइन मतलब कि कितना घंटा क्लास चलता था?
जी।
ऑनलाइन भी पढ़ाई करता था तुम ना? तो ऑनलाइन कितना घंटा?
ऑनलाइन मेरा जो चैनल है वो टारगेट बोर्ड से मैं ऑनलाइन क्लास करता था।
तो सुन लीजिए, कौन सा चैनल का नाम बताया?
Target board.
Target board से पढ़ाई। वैसे ऑनलाइन चैनल से भी काफ़ी सारे टीचर हैं ऑनलाइन पर उपलब्ध हैं, तो उनसे आप अगर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ाई कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, तो उस पर कैसा पढ़ाई होता है
ऑनलाइन मेरा सबसे पहले मेरा ऑफलाइन कोचिंग के बात किया जाए तो 2 घंटा दिन में और मतलब 1 घंटा शाम के टाइम, 3 घंटा होता था ऑफलाइन क्लास, और रात को 2 घंटा ऑनलाइन क्लास होता था।
ऑफलाइन? अच्छा,
बाकी जोड़ा जाए तो 8 घंटा मेरा खुद का सेल्फ स्टडी होता था।
8 घंटा, यानी कि 8 घंटा सेल्फ स्टडी।
जी।
अच्छा, काफ़ी अच्छा है।
और ये पूछना चाहता हूँ कि जैसे सबसे ज़्यादा तुम्हारा मेन टारगेट कौन सा सब्जेक्ट पर ज़्यादा था?
मेरा सबसे ज़्यादा टारगेट था मैथ पे।
मैथ पे। मैथ में कितना नंबर आया?
मैथ में 91 नंबर आया।
ऐसे इनका जितना भी डाटा चार्ट है कितना, वो हम आपको डिस्क्रिप्शन या फिर वीडियो के साइड में हम लगा देंगे, आप देख सकते हैं। तो अच्छा, सबसे यानी कि आपका मेन सब ज़्यादा टारगेट लेके चलते थे मैथ। मैथ में कितना नंबर आया?
मैथ में 91 नंबर।
91 नंबर।
लेकिन सबसे ज़्यादा मेरा हाईएस्ट नंबर साइंस में आया 96 नंबर।
96 नंबर साइंस में।
जी।
और सोशल साइंस में कुछ पता?
सोशल साइंस में 87।
87। नहीं, नंबर अच्छा है, पर्पस अच्छा है, चलो ठीक है। और ये पूछना चाहते हैं कि ऑफलाइन तो गांव में ही पढ़ाई किया था और कहीं?
जी नहीं, सिर्फ गाँव में एक ही कोचिंग।
गांव में ही सिर्फ एक कोचिंग, मतलब कि देखा जाए तो गांव में ही। और ऑनलाइन मतलब एक चैनल पे पढ़ता था या डिफरेंट डिफरेंट?
और एक चैनल पे।
देखिए, एक बात हम और आपसे बताना चाहता हूँ कि जैसे अगर आप ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं सोशल मीडिया के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू, तो अगर एक चैनल को पकड़ के अगर आप पढ़िएगा तो आपका मुकाम हासिल हो सकता है। लेकिन अगर आप सोचिएगा कि कभी इस चैनल पे कभी उस चैनल पे पढ़ाई करें तो इससे मन ही भटकता है, है कि नहीं?
जी।
जैसे तुम पढ़ाई करते होगे।
अलग अलग टीचर का अलग समझाने का तरीका होता है, उससे स्टूडेंट का भी माइंड थोड़ा सा अलग अलग टाइप पे चले जाता है। अलग अलग पढ़ाने का तरीका हर टीचर के पास रहता है, उससे बच्चा का भी जो मोटिवेशनल होता है वो कभी घटे बढ़े लगता है।
अच्छा अच्छा,
इसलिए एक कोचिंग का टारगेट रखना, अपना matric में मतलब खुद को टारगेट बनाना है कि हमको इतना लाना है तो लाना है, उसी हिसाब से आपको हर समय मेहनत का मतलब कि एवरी डे, ये नहीं कि एक दिन करें और दो दिन करें, नहीं, एवरी डे करेंगे मेहनत तब वो मुकाम हासिल होगा। मेरा अगर बात किया जाए तो ऑफलाइन जो कोचिंग dvs coching center का जो मैं नाम लिया, उससे मेरा मोटिवेशन बहुत अधिक बढ़ा। इस मुकाम पे पाने में उन्होंने मुझे बहुत साथ दिया। हर तकला हर मतलब कि परीक्षा भी होता था कोचिंग में तो मेरा भी रैंक अच्छा रहता था, 100% के आसपास रहता था। मतलब जी, टेस्ट में बहुत अच्छा रहता था।
टेस्ट में। अच्छा, एक बात और पूछना चाहते हैं श्रीराज बाबू कि टारगेट लेकर चलना क्यों जरूरी है? अगर अच्छा नंबर लाना है तो टारगेट जरूरी है क्या?
टारगेट लेने के लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जैसे टारगेट एगो बना रहता है तो मुझे मतलब जैसे एक बात डर रहता है कि हमको इतना करना है तो करना है।
बिल्कुल
अगर वो टारगेट आप दूसरा को बता देते हैं तो और उसे डर रहता है कि अगर ये टारगेट के मुकाम हम नहीं पाए तो वो बोलेगा कि इतना टारगेट लेके चले थे, कुछ हुआ नहीं, पढ़े लिखे से कुछ फ़ायदा नहीं होता।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। इसीलिए टारगेट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टारगेट से क्या होता है, एक मोटिवेट मिलता है कि हमको इतना टारगेट लिए तो हमको इस प्रकार से हमको मेहनत करना है।
जी।
8 घंटा 10 घंटा पढ़ने का मतलब क्या है कि हम मेरा उतना टारगेट लेके चले हैं। अब बिना लड़का लोग भी जो टारगेट नहीं लेके चलता उसके बारे में क्या कहना चाहते हो?
टारगेट लेने के बाद नहीं चलते हैं तो हम उसको कहना चाहिए कि अपना टारगेट नहीं लेता अभी से ले ले, और अभी से कम से कम अभी भी आप 6 आवर्स भी एवरी डे अब अगर सेल्फ स्टडी करते हैं तो अभी 6 आवर्स भी बहुत ज़्यादा है।
और ख़ास करके हम कहना चाहते हैं, ख़ास करके आप मैथ पे ज़्यादा फोकस करिए, क्योंकि मैथ ऐसा सब्जेक्ट है कि जो आपको मतलब मैथ में अच्छा रैंक दिया सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और सब विषय भी अच्छा है, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको हाईएस्ट रैंक दिया सकता है तो वो मैथ है।
मैथ में 91, गौरव की बात है, 91 नंबर। और मतलब कि गाँव वाला उसका कोचिंग से कैसा कैसा लड़के लोग का रिजल्ट आया?
वो कोचिंग से मेरा 441 है, बाकी ऑल स्टूडेंट 350 के आसपास है, 300 के आसपास है, 330, 328 इसके आसपास है।
तो वैसे देखा जाए तो मैं जिस कोचिंग से पढ़े मैं उस कोचिंग का भी थैंकफुल करना चाहता हूँ। गुड्डू है तो गुड्डू बाबा बहुत thank you यार।
जी
वैसे अच्छा काफ़ी मेहनत भी कर रहा हूँ, पढ़ाने में भी अच्छा है। लेकिन सबसे पहले बात यहाँ पे ये आता है कि कोई भी टीचर पढ़ाता है ना स्टूडेंट को तो अपना इफोर्ट पूरा देता है, बशर्ते उस प्रकार बच्चे लोग का भी इफोर्ट लेना का चाहिए, है कि नहीं? और एक बात और करना चाहिए, जो मतलब कि अगले साल एग्जाम देंगे उसको कम से कम क्या बताना चाहते हो, कैसे पढ़ाई करें कि वो भी अच्छा नंबर लाए?
जी। हम बताना ये चाहते हैं कि जो मोबाइल का अलग लगाव है उसे दूर रखें, मोबाइल का अच्छा चीज़ में प्रयोग करें।
पहला पॉइंट,
और संगति वो ऐसे ही बच्चे को रखे जो आपको मतलब कि 10th के रिजल्ट में अच्छा सहयोग करे, ये ना कि दूसरा चीज़ में आपको बताने का बिगाड़ने का काम करे। वैसे ही छात्र के संगति में अपनाए तो बहुत बड़ी कृपा होगा।
दो पॉइंट, एक और पॉइंट और बताओ।
और अनुशासन सबसे बड़ी चीज़ है।
अनुशासन,
अनुशासन में नहीं रहिएगा तो आप मतलब कि समझिए कि भटक जाइएगा मार्ग से। अनुशासन में रहना ज़रूरी है। और टीचर से हर समय अपने मतलब अपनों को खुश रखिए, टीचर से अपने के लिए।
अच्छा टीचर से, अच्छा
और सबसे अगर मुकाम आपको टारगेट पे पूरा करना तो सबसे बड़ा सेल्फ स्टडी है।
खुद के पढ़ाई ज़्यादा करें।
टीचर कितनों पढ़ा देगा लेकिन आप सेल्फ स्टडी खुद से नहीं करेगा तो आप वो मुकाम को नहीं पार करिएगा।
अच्छा अच्छा, यानी कि खुद की पढ़ाई। अच्छा, सुबह से लेकर शाम तक का दिनचर्या कुछ बता सकते हैं, पढ़ाई कैसे कैसे करते हैं?
जी, दास को तो 6 बजे से लेके 8 बजे तक ऑनलाइन क्लास करता था। उसके बाद 8 बजे नहीं, शाम सुबह से बताएं, सुबह से हम 5 बजे उठ जाते थे।
सुबह सुबह में, मॉर्निंग में, सुबह से बताइए, सुबह से कितना बजे? ठीक है,
5 से 8 घंटा 3 घंटा लगातार क्लास करते थे।
5 से 8 ऑफलाइन।
8 नहीं, सेल्फ स्टडी, भोर को सेल्फ स्टडी।
अच्छा, खुद की पढ़ाई यानी 3 घंटे। अच्छा,
और फिर उसके बाद खाना वाना तैयार हो जाते थे और फिर ट्यूशन भी चल जाते थे।
कितना बजे से?
7:30 के आसपास ट्यूशन चल जाते थे।
अच्छा,
उसके बाद आते थे, मुँह धोते थे, खाना वाना खाते थे।
हम्म
उसके बाद स्कूल जाने भी रहता था तो स्कूल चल जाते थे।
हम्म
और उसके बाद 3 बजे स्कूल से आते थे तो फिर 3 बजे ऑफलाइन कोचिंग रहता था, 3 बजे से 4 बजे तक।
हम्म।
उसके बाद 6 बजे से बैठते थे तो 12 बजे तक क्लास करते थे।
6 से 12 ऑनलाइन
नहीं, 6 से 8 ऑनलाइन, उसके बाद 8, 8:30 से फिर 12 बजे तक सेल्फ स्टडी करते थे।
खुद की पढ़ाई, यानी देखा जाए तो खुद की पढ़ाई सबसे ज़्यादा है, खुद की पढ़ाई सबसे ज़्यादा।
जी। हम्म।
और यानी कि ऑफलाइन तो भी ज़रूरी है, ऑनलाइन भी ज़रूरी, लेकिन सेल्फ स्टडी से क्या होता है ज़्यादा।
जी।
तो बहुत बहुत
हर विषय पे टोटल मतलब जोड़ा जाए तो matric के लिए 6 विषय है, लेकिन 5 विषय पर ज़्यादा फोकस किया जाता। तो हर विषय पे हम 1-1 घंटा क्लास मतलब टाइम देते थे और मैथ पे 2 घंटा टाइम देते थे।
मैं तो 2 घंटा।
जी।
और
बाकी हर विषय पे 1-1 घंटा।
अच्छा, अब अरे मतलब जब एग्ज़ाम दे रहा था तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कैसा कैसा था उस समय?
ऑब्जेक्टिव बोला जाए तो ऑब्जेक्टिव बहुत इजी था, लेकिन थोड़ा सा टफ कर दिया था। मतलब कि जो क्वेश्चन इजी था लेकिन वही क्वेश्चन था, लेकिन दूसरा मार्ग से घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया था, जिससे मतलब बच्चा लोग को भी कंफ्यूज हुआ था। लेकिन हमको उतना कॉन्फिडेंस था कि हम उतना तक रैंक पा सकते हैं।
तुम्हारा कितना टारगेट था जैसे एग्ज़ाम देने के बाद?
मेरा टारगेट था 450 के आसपास, लेकिन मतलब थोड़ा सा मेरा संस्कृत में नंबर कट गया 81। मेरा संस्कृत में टारगेट 90 था, लेकिन 8 मेरा 8 नंबर ऑब्जेक्टिव में कट गया।
8 नंबर ऑब्जेक्टिव है, फिर भी यार अच्छा है, लेकिन कोशिश करो कि इंटर में अच्छा जाए, है ना?
इंटर में अच्छा रहेगा।
चलो ठीक है। तो हम यही कहना चाहते हैं कि सबसे पहले टारगेट, दूसरा है सेल्फ स्टडी, है ना, तीसरा आप जहाँ पे पढ़िए तहाँ उस टीचर को खुश रखें। सबसे पहले आप जितना वो टीचर देता है, जैसे सलाह देता है उस प्रकार पढ़िए। और चौथा पॉइंट बताया, सबसे मेन पॉइंट कि अगर मोबाइल से पढ़ते हैं तो मोबाइल का आप किसका प्रयोग करें, सही उपयोग करें
सिर्फ पढ़ाई के लिए यूज करिए, 1-2 घंटा अलग चीज़ में यूज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं मोबाइल का यूज करना चाहिए।
सब,
गेमिंग से हर समय से दूर रहिए। खास करके जब आप पढ़ाई कर रहे हैं तो अपने मोबाइल को चाहे तो साइलेंट कर दीजिए, चाहे अपने से बगल में रख दीजिए।
ठीक है,
मोबाइल का वहाँ पर जो रखे इस्तेमाल नहीं तो आपको भटकाने के लिए बहुत सारा चीज़ रहेगा। खास करके मोबाइल आप एक बार देखेंगे तो लगेगा कि 1-2 वीडियो देखें, लेकिन 1-2 घंटा टाइम हमको भी कही कि 1-2 घंटा टाइम मर गया है इसे, लेकिन सतर्क रहना है कि मोबाइल को उतना गलत चीज़ में यूज नहीं करना।
बिल्कुल। अगर अच्छा नंबर लाना है बाबू <laughs> तो यानी मोबाइल से दूर रखें, सेल्फ स्टडी ज़्यादा करें, है ना।
जी।
तो चलिए कौन सा स्कूल से पढ़ाई की है हम उस स्कूल का थोड़ा सा रिव्यू आपको दिखा देते हैं और इनका आप देख ही लिए। तो thank you, congratulation Shri Raj बाबू। तो इस वीडियो कहीं पे रखते हैं और आप लोग यही कहना चाहते हैं, जो भी आप कहीं भी पढ़िए, कोई भी टीचर ख़राब नहीं होता पढ़ाने वाला, लेकिन आप सेल्फ स्टडी थोड़ा ज़्यादा कीजिए, है कि नहीं। सो thank you Shri Raj बाबू, इस वीडियो के यहीं पर रखते हैं, बाय।